कि नमस्कार आप सभी मित्रों का एक बार फिर मेरे यूटूब चैनल स्टेडी पॉइंट में आज फिर से एक बार फिर आपके सामने हम उत्राखंद से संबंदे प्रफिर से एक बार फिर यह बार फिर यह बनाई गई है आपके सामने लाने के लिए बीच में हमने देवलगर से संबंदे एक जो वीडियो थी लाइब जो आपके लिए लाये थी और उसके बाद एक सोल भी टेस सीरीज आपके लिए लाये थी और उसके काफी समय बाद हम यह टेस सीरीज ला रहे हैं तो उमीद करते हैं यह भी आपको पसंद आएगे और अच्छे क्वेशन इसमें डाले गए हैं जो कि आपको पसंद आएगे तो शुरू करना से पहले एक बार फिर से समय चाओ ऑगा की जो हमारे चैनल पर पहली बार आ तो पर बार आपके सामने ओनेश्वर महादेव मिला किस जन्पद में लगता है ओनेश्वर महादेव मिला किस जन्पद में लगता है ओप्सन A है चमोली, ओप्सन B है तीरी, ओप्सन C है पौडी, ओप्सन D है रुद्र क्र्याग तो ओनेस्वर महादेव जो मेला है वो किस जनपन में लगता है हमारा वो लगता है हमारा तेरी में तेरी के प्रताप नगर छेतर में लगता है हमारा ओनेस्वर महादेव मेला ठीक है यहाँ पर ओनेस्वर महादेव का एक मंदिर है तो उसी महादेव के मंदिर में यहाँ मेला लगता है और जो पिछले ही महीने यह लगा था हाली में ठीक है परताब नगर में यह मेला लगता है और जो ओने सुर महादेव का मंदिर है उसी मही यह मेला लगता है ठीक है तीरी के परताब नगर में दूसरे question पर चलते हैं सहीद जस्वंत सिंग स्टेडियम किस जन्पद में इस्तित है option A है चमपावत, option B है टीरी, option C है पॉड़ी, option D है बागिश्वन ठीक है तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका जो जस्वंत सिंग स्टेडियम है वो किस जन्पद में यह पॉड़ी जन्पद में ठीक है अब पॉड़ी जन्पद में कहा है जो रासी स्टेडियम है सबसे उंचाई पर इसको पहले नाम दिया गया था तो अब इसका जो नाम करण किया गया है वह जस्वंत सिंग के नाम पर जो है यह अब जस्वंत सिंग कर दिया गया है रांसी स्टेडम जो कि एश्या का सबसे उंचाई पर वाला स्टेडम माने जाता है तो उसी का नाम यह सही जस्वंत सिंग सिंग रखा गया अब यह क्वेशन बहुत इंपोर्टेंट है आगे के पेपरों में आ सकते हैं अभी तक लोग इसको रांसी स्टेडम के नाम से जानत का है उप्सने अ उत्तरकाशी ओप्सेंठ बी है द्र दूर्ण के टिरी कानु मेला हमारे लगता है टैरन में दयरदुन के ससाथ करला का यह यह जहांसरियों के सबस्कयाक क्योंसे मेला क्वानों मेला ठीक है। ओप्रस नमर चौत्या है। उत्राखंड में चैति देवी किस वह सट की राजाओं की कुल देवी थी। ओप्षण एंप पमार वहता हैं चंद वन्स के राजाओं की कुल देवी ठीक है जो पिसली बारे हमने वीडियोब बनाये था देवलगड में राजराजसुरी का जो मंदिर था वो पमारवन्स के राजाओं की कुल देवी थी राज राजिशरी ठीक है और चंदवन्स की राजाओं की कुल देवी कौन है चैती देवी ठीक है इसी में चैती देवी मिला भी लगता है पमाओं में यह है ठीक है चैती देवी मिला इसी में लगता है और यह जो चंदवन्स क मुंदर eatetin मंदर का नाम क्या है अब इसमें एक कूसिन आपका फिर क्लीर हो जातो कि जागेशंवर मंदर कितने मन रही है यह 124 मंदर ठीक है जागेशवर मंदर सुअ कितना मन्र एक जागेश बढ़े मंदर का नाम किया आ does सबसे बढ़ा मंधिल सांता मैं है है इसमें सबसे बड़ा मंदिर कोण तो भादो की मंगरी जलदारा इस्तित है अब भादो की मंगरी क्या हुआ जो भादो की महिने में जो मंगरी आती है मंगरी मलं जिसको पंदेरा भी कहते है ठीक है जहां से गूल टाइप की निकलते है और उसे पाने निकलते है तो उसी को कहते है मंगरी तो भादो की मंगरी जलधारा कहां इस्तित है तो option A है चमोली में, option B है टीरी में, option C है पौड़ी में और option D है अलमोडा में तो जो भादो की मंगरी है वो कहा है हमारी वो हमारी पोड़ी गड़वाल में ठीक है भादो की मंगरी कहा है पोड़ी गड़वाल में इसी को भीमी की मंगरी भी कहा जाता है आप question यह भी आ सकता है कि भीमी की मंगरी जलधारा कहा इस्तित है भीमी की मंगरी तो यह हमारी पो कि अपुद नाम है option A है सिभ पूरी का option B है रिशी के इसका option C है कॉडियाला का option D है खरीद्वार का तो वाइड वाटर वणडर उपनाम किसका है अमारा यह है हमारा कॉडियाला का ठीक है आपने देखा हुआ कि यह बहुत प्रिशिद है राफ्टिंग के लिए तो इसलिए इसका उपनाम दिया गया है वाइड वाररव्ण ठीक है इसका नाम है कॉडियाला का म نے ठीक है प्रस्री नमर 8 है फिकवाल परत्था एक बिशेष परत्था हैै, फिकवाल परत-था एक विशेष परत-था है तो जो फिक्वाल पर्था है वो है हमारे option A, तीरी जनपत के ब्रहमनों की अब ये तीरी जनपत के ब्रहमनों की पर्था कैसी है इसको थोड़ डिरियल में देखते है जो गड़वाल मंडल के पर तले भिक्चा लेता है पूरा उनका जीवन काल होता है उन मेंके किसी को एक बार बिख्षा लेनी पड़ती है, उनके यहां ऐसी प्रथा है, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, कि जो तिस्के आधर पर लोगों का हाथ देखते हैं, और उससे बिख्षा के रूप में पैसा एकतरित करते हैं, और इस परकार के भिक्चा एकत्र करने के लिए ये फिक्वाल कहलाते हैं ठीक है जो मांग करके जो क्या करते हैं हाथ दे करके उनसे पैसे एकत्र करते हैं उनसे भिक्चा लेते हैं ऐसे में तो इने को फिक्वाल कहा जाता है तो इन ब्राह्मनों को जो टीरी जनमत के नाग राज तो स्थोक्षा को बैठ करते हैं जो यह विक्चा ले कर या रों में उन्हक्तर करते हैं तो पेक्वाल कौन थे तीरी जन्पत के ब्रामण से नागरजद मंदिर थे यह इनको पिक्वाल कहा जाता है नौवा प्रस्न है हमारा फते परवत इस्तित है, तो फते परवत हमारा कहा है इस्तित है, उप्षन A है चमुली, उप्षन B है बागेश्वर, उप्षन C है उत्तरकाशी और उप्षन B है रुद्र प्रयाद, तो फते परवत हमारा कहा है, इसका उप्षन हो जाएगा, फते परवत है हमारा उत्तर काशी में अब इसके बारे में देखते हैं जो परवाई निदी का तक्षी जहान निदी परवायत होती है जिस जहां जो वहां का गाओं पड़ता है बंगार चांगसिल और पिटाणी धार अन्य बहुत सारे बिस्त्रिक छेत्र यहां पर तो यह सारा प्रवत जो है हिमालाई छेत्र के बुसर राजर के अधिना आता था और इसमें इसमें फटे करके अपना कब्जा जमालिया था तो इसलिए इस प प्रवर्टी छेत्में हैं यह इस टेच सीरेज का अंतिम और दस्वा प्रश्ण है नेलेश्वर महादेव मंदर स्थत्त है ऑप्सने अलमोड़ा में संब्र रुद्र प्याग में संसीफ पौड़ी में में एक शमूली में तो ने श्वलिव महादेव मंदर इस हैं रुद् कि तुल कि होता है उसमें देवदार के बिक्ष यह सुद्च के बिस्ते के अंदर खाताँ Hi दस प्रस्मते हैं हमारे उमीद हैं आपको पसंद आएंगे और आप इसको नोट करते हुए चलेगा आगा में परिक्षाओं के लिए अत्यनत्र महत्वपून है कि प्रिप्या हमारे चैनल को जाद से जाद लाइक कीजेगा सेर कीजेगा सब्सक्राइब कीजेगा धन्यवाद झाल